टीवेस कमपनी के स्पोर्ट में एक नया क्रॉप्शन इस्टार लाइड ब्लू कलर के साथ यहां पर लॉंस किया गया है तो यहां पर नया कलर आप देख सकते हैं इसके पहले जो कलर आप्सें मेल देते हैं रेड कलर के साथ बाकि यहां पर ब्लैक कलर के साथ मिलती है और इस में ये वीडियो आपके लिए काफी इंफॉर्मेटर रहने वाली है क्योंकि इस वीडियो में जो नया क्लर उप्शन है इसके साथ यहां पर डीटियल रिव्यू करने वाला है कौनको से फीचर से मिल जाते हैं किस प्राइज पर आपको मिल जाएगी लेकिन अगर आप लखना साथ ब्लू कलर है इसके फ्रण्ट से स्टार्ट करते हैं तो यहां पर पहले की तरह अपको को से चेट अप देखने कम जाएगा बाकी फ्रण्ट से लूग सकते हैं ग्लॉसी पेइंट स्कीम के साथ मिल जाएगी घ्ट के ऊपर है जो की ब्लैक पने शकावल मिल जाता है जो तार की बिल्कुन नया है अगर आपको पसंद आती है तो इसके साथ आप जा सकते हैं बाकि यहारी जू अपर एलायूउस दीग है और ब्ले रिफ्लेक्टर से तरल होगा है साइड से इसकिर लुक यहां पर देख सकते हैं लुक को डिजानिंग गुल पहले जैसे यहां पर प्रीए का 3D में लोगों मिल जाएगा, बाकी जूसका है, हेंडर बास आप देख सकते हैं, हेंडर बास आप कुछ ऐसा मिल जाता है, मेटर कंसोल बेसिक साव ऐसे मिलती है, बाकी यहां पर E20 की बैजिंग भी दी गई है, और सीट देख सकते हैं, आप आपको dual tone के स साथ अगर आपको यह पसंद आती है, इसके साथ आप जरू जा सकते हैं, बाकी जो नीची ओला पार्ट है और देखेंगे, आपको पुरुतरास के ब्लैक मिलता है, TBS की ब्रैंडिंग दी गई है, एंजन ब्लैक दिया का है, बाकी यहां पर साइड इस्टेन और मैन इस्ट प्रेस भी आजाएगा, जो की आपको फिटिट करके दिया जाएगा, और रियर लुक अगर बात करें तो इसकी जो टेलेम लुक है, वो आप देख सकते हैं, कुछ ऐसी मिल जाती है, पीवेस की ब्रैंडिंग यहां पर भी दी गई है, और इसका इंडिकेटर आपको देखने की मिल जाता है, यहां पर देखने की आपको कीशल पर भी देखने की मिल जाता है, बाकी जो ब्रेक लिबर शुट से, हो आप देख सकते हैं, इस नए लूक के साथ आपको अब एपको आप टीवेस से स्वोट कैसी लग रही है, इस ने की अच्रॉप्ör मे स्टाр llight इसका नाम है, comment box में जरूबत आएगा, बाकि जो features मिलते हैं वो पहले तरह आपको मिलेंगे, और जो engine मिलता है वो भी आपको पहले की तरह आपको मिलेगा, जो की 109cc के साथ मिल जाती है, जो की आपको single cylinder four stock engine मिल जाता है, और इसका जो engine है, लगबग 8.29 PS का power और 8.7 mm का torgen कर मिल जाती है, बाकि इसमें four speed gearbox मिल जाएगा, फ्रेंट में देखेंगे तो यहां पे आपको telescopic suspension, और rear के साथ अगर देखेंगे तो यहां पे आपको 5 step adjustable, यहां पे suspension मिल जाती है, इधर भी आपको spring मिल जाएगी, और दूसरे साथ देखेंगे तो यहां पी भी आपको, यहा जाती है, और यहां पे adjustable दिया गाए 5 step बाकि यहां पे tires की बात रहे तो इसमें आपको tube tire मिल जाती है, यहां फ्रेंट में देखेंगे आपको 2.75 x 17 inch के आपको tire मिल जाते हैं, और यह जो tire है, आपको tube के साथ मिलेगा, नाइलोन के tire मिल जाते हैं, और rear के side आपको जो tire की grip के साथ मिल जाते हैं, काफी एचे grips के साथ मिल जाते हैं, जिससे कि आप खराब रोडो पे भी इसको आप यूज को सकते हैं, लेकिन इक चीज इसमें कमी लग सकती है, इसमें आपको tube tire यहां पे देखने की मिलता है, क्योंकि इसकी प्राइजिंग है कहीं कहीं काफ के drum brick दिया गया है, तो drum brick के साथ आती है, बाकी जो features है उसके अगर बात करें, तो इसमें आपको basics है, इसमें देखेंगे तो आपको halo vision headland setup देखने की मिलेगा, और इसकी low beam है, और high beam है, आप sit out का सकते है, halo vision के साथ आती है, बाकी जो इसका exhaust mode है, वो भी आप सुन सकते हैं, meter console की अगर बात करें, इसमें आपको basics है, log meter console मिल जाएगा, और यहाँ पर information है, वो आप देखेंगे, तो इहाँ पर speed, auto meter, और यहाँ आपको feel vision करें मिल जाती है, बाकी यहाँ पर power mode देखने की मिल रहा है, और यहाँ पर indicator light दिया गया है, जो की आपको यहाँ पर neutral की light मिल जाती है, तो basic से यहाँ पर features आपको देखने की मिल जाएंगे, बाकी जो इसका clutch हो गए रहा है, और जो इसका brakes है, वो आप देख सकते हैं, यहाँ पर switches के बात करें, तो यहाँ पर देखेंगे, तो left hand bar पर आपको passing switch मिल जाता है, और यहाँ पर headlame hiving switch दिया गया है, switch की quality जाता है, वो भी आपके देख सकते हैं, यहाँ पर indicator का switch दिया गया है, बाकी जो इसका indicator है, वो भी आप चेकाउट कर सकते हैं, जो कि आपको bulb के साथ मिल जाती है, और नीचे साइट देखेंगे, तो यहाँ पर phone मिल जाता है, तो horn सुन लेते हैं, बाकी दूसरे साइट दे लेते हैं, वैसे तो क्लेम माईलेज में 80 के MPL दागे, लेकिन फिर भी इसमें आपको 70 के MPL दागे, अपको अपको समयलेज मिल जाएगी, बाकी डिपेंड करता हैं, आपको डिपेंड करता हैं, अब कैसे यूज करते हैं, और इसकी जो टॉप इंड है, लगबग 90 के MPL से बाकि जो नया paint scheme है वो आपको कैसा लग रहा जरूरूर बताएगा और बाकि यहां पर कुछ डामेंस से बात करें आप जो इसकी ground clearance हो आप देखेंगे तो 175 mm तर इसकी ground clearance है सीट की हाइट यहां पर 790 mm है 10 लीटेक दी गई है बाकि जो इसका वेट है 112 kg तक है तो इतने सारे features मिल जाते हैं जैसे कम features दिया गया है तो आपको price range भी अच्छी देखने की मिल जागे तो इसकी price की बात कर लेते हैं तो अगर आप उत्रपर से बिलांग कर रहे होंगे तो इस color के साथ जो इसकी axiom price 61,306 यानी के exit जा 306 रुपय तक है जिसकी ondo price दगबग 75,346 यानी के पच्चापता हो जा 346 या 346 या लियाती है बागे आप लखनों से विलांग कर रहे होंगे तो crescendo TBS पे on-trade कर सकते हैं और आप किसी भी state से विलांग कर रहे होंगे तो वहा मैं आपको दे दिया है तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है अगर आपको यह color पसंद आती है तो इसके साथ भी आप जा सकते हैं आपको इसली मिल भी जाएगा अभी latest model इसको launch की गई है तो उमीद करता हूँ वीडियो आपको informative लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दिंगित क्या तो मैंने अपको तो सब्सक्राश करेदा ग्यां सब्सक्राइब कर दो शेयर करेदा कर दिया तो